2.3.3 शारक धात्वी औधात्वी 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 औधा sodium hydroxide के साथ अभिक्रिया करके sodium sulfite तथा जल बनाती है SO2 gas plus twice NaOH aqueous is equal to Na2SO3 aqueous sodium sulfite plus H2O liquid 2.3.4 अमल और शारक आपस में कैसे अभिक्रिया करते हैं हम जानते हैं कि अमल और शारक आपस में अभिक्रिया करके लवण और पानी बनाते हैं अमल धन शार बराबर लवण धन जल आईए इसे एक क्रिया कलाब द्वारा समझें क्रिया कलाब 5 एक परखनली में 20 बूंदें तनू हाइड्रोक्लोरीक अमल की लेकर एक दो बून फिनॉल्प्थिलिन डालिए परखनली को हिलाते हुए उसमें ड्रॉपर की सहयता से बूंद बूंद कर तनू सोडियम हाइड्रोक्साइड विलियन तब तक डालें जब तक विलियन का रंग हलका गुलाबी न हो जाए विलियन की रंग परिवर्तन का क्या कारण है इस अभी क्रिया को रासायनिक समे करण द्वारा इस प्रकार व्यक्त किया जाता है अमले में शार की एक बूंद डालने पर वह अमले के कुछ अणों से क्रिया कर लवन और पानी बनाता है यह क्रिया उदासीनी करण निट्रिलाइजेशन कहलाती है इस प्रकार शार अमले के साथ अभी क्रिया करता जाता है जब अमलिक के सारे अणों शार्क के साथ अभिक्रिया कर लेते हैं तब विलियन उदासीन हो जाता है इसके पश्यात शार्क की एक और बोन डालते ही विलियन का रंग गुलाबी हो जाता है अब बताईए इस विलियन की प्रकृती क्या होगी